नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 25 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये जॉब के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, सरकारी नौकरी के लिए प्रयासरत हैं, आगे प्रशासनिक विभाग में जाना चाहते हैं और आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, अधिकारी बनने के योग्य है कि नहीं, हथेली पर क्या कुछ अवस्थाएं बनी हैं। किसी व्यक्ति ने इनका हाथ देखा और उस पर ही उस व्यक्ति ने कहा कि आपकी कभी सरकारी नौकरी नहीं होगी। तो ये इनको बड़ा दुख हुआ सुन के कि इनकी सरकारी नौकरी वाकई कभी नहीं होगी। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, हंड्रेड परसेंट आपकी सरकारी नौकरी होगी। अब उस व्यक्ति को छोड़ दीजिए, आप उस व्यक्ति के बातों को छोड़ दीजिए। झोला छाप हो सकता है, परेशान करने के लिए चीज़ों को बोल सकता है। उस बात को ना दिल से ना मन से कहीं मत लगाइए आप। जो मैं बोल रहा हूं इस पर गहराई पूर्वक नजर नजर डालिए और बिल्कुल भी नज़रअंदाज मत करिए। आपकी नौकरी होगी क्योंकि आपके हाथ पर कुछ ऐसी चमत्कारी अवस्था मौजूद है जो जातक को धन लाभ जरूर कराता है, जातक को धन जरूर देता है। केवल और केवल धन लाभ ही नहीं कराता है, धन भी देता है, इस बात की गारंटी है। तो आइए हम देखते हैं और समझते हैं। और उन सभी युवाओं के लिए ये वीडियो महत्वपूर्ण है जो खास करके सरकारी नौकरी के लिए प्रयासरत है, सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं, सरकारी नौकरी के लिए तैयारी कर रहे हैं। तो आइए हम गहराई पूर्वक इनके हाथ पर बनने वाले कुछ अवस्थाओं को समझते हैं जो बहुत खास अवस्थाओं में गिना जा सकता है। तो अपने अपने हथेली खोल लीजिए, क्या पता आपके हाथ पर ऐसी अवस्था बनी हो लेकिन आपको जरा भी तनिक भी आपको इसका भनक ना हो कि आपके हथेली पर ऐसी अवस्था है। तो सूर्य पर्वत पर जब भी मैंने देखा तो मुझे बहुत प्रभावित किया। और अगर आप सरकारी नौकरी के लिए प्रयासरत हैं, सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं, सरकारी क्षेत्र से धन लाभ पाना चाहते हैं, तो इसके लिए भी सूर्य रेखा का बहुत ज़्यादा महत्व होता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होता है। यदि आपके हाथ पर अच्छी सूर्य रेखा नहीं होती है तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट जॉब में दिक्कत आता है। अगर आपके हाथ पर अच्छी सूर्य रेखा होती है तो सरकारी नौकरी तो लिखवा के आप लाते हैं, इसमें बिल्कुल भी संदेह नहीं है। तो आइए इसी गहराई को हम देखते हैं और समझने का कोशिश करते हैं। तो जब मैंने इनके हाथ को देखा ना, तो सूर्य रेखा एक तो यहाँ से गई और एक आगे बढ़ी, कुछ ऐसी एक फिश जैसी आकृति मुझे लगी यहाँ पर, ये वाली, लेकिन इसको प्रॉपरली मैं नहीं मानूंगा, तो मैं इसी को सूर्य रेखा मानता हूँ क्योंकि ये बहुत विजिबल नहीं थी। और यहाँ पर से एक और सूर्य रेखा है और एक सूर्य रेखा इधर भी है, यहाँ पर देख लो। और ये एक लाइन ऑफ एजुकेशन है जो कि सूर्य रेखा का ही कार्य कर रही है।
तो इतनी स्पष्ट एक से ज़्यादा दो, एक से ज़्यादा सूर्य रेखा है, मतलब दो सूर्य रेखा है, बहुत क्लैरिटी के साथ, बहुत स्पष्टता के साथ हथेली पर अवस्थित है। तो इस केस में नौकरी ना होना, ये उस व्यक्ति ने क्यों कहा, किस रीज़न से कहा, ये मेरे समझ से बाहर है। मे बी उसको नहीं आता हो, एस्ट्रोलॉजी palmistry का उसको ज्ञान ना हो, ये चीज़ हो सकता है। लेकिन इस अवस्था में आपकी ज़िंदगी पर तरक्की होना तो तय है। इस अवस्था में सरकारी क्षेत्र से धन लाभ पाना तो तय है, इसमें बिल्कुल संदेह नहीं है। तो आप निश्चिंत रहिए, सरकारी नौकरी के प्रॉपरली योग आपके हथेली पर अवस्थित है। केवल एक ही अवस्था से मैं इस चीज़ को जस्टिफाई कर पा रहा हूं और उस व्यक्ति के बात को गलत कह पा रहा हूं जिसने आपको कहा कि आपका नहीं होगा। आप एकदम तैयारी करो, फुल फ्लेज में करो, आपकी नौकरी होगी, गहराई पूर्वक करो। कुछ नेगेटिविटी भी है, उसको भी मैं दिखाऊंगा, उस पर भी काम करके करना। सरकारी नौकरी होना तय है और जो आप प्रशासन में जाना चाहते हैं उसके लिए थोड़ा आगे चल के मैं विचार करता हूं। और एक महत्वपूर्ण बात और, एक व्यक्ति मेरे पास आया, उसने कहा कि गुरुजी मुझे एक astrologer ने कहा था कि आप कभी सफल नहीं हो पाएंगे, आपकी कभी सरकारी नौकरी नहीं होगी, लेकिन मैंने उस चीज़ को गलत करके दिखा दिया, मैंने palmistry को गलत करके दिखा दिया। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ऐसे सोचने वाले व्यक्ति गलत सोच रहे हैं। आप क्यों गलत सोच रहे हैं? क्योंकि किसी व्यक्ति ने आपको कहा और वो व्यक्ति अज्ञानी हो, वो मूर्ख हो, वो झोला छाप हो, इसकी क्या गारंटी है? समझना मेरी बात। मैंने नहीं कहा ना, या फिर जो नॉन astrologer है उसने नहीं कहा ना, बस सीधी बात समझ लो, ज्ञान किसी का मोहताज नहीं है। तो अगर कोई व्यक्ति ये आपसे कह रहा है कि आपकी ये सफलता नहीं मिलेगी, आपको ये नौकरी नहीं होगा, मे बी वो अज्ञानी हो, उसको ज्ञान ना हो। अगर कोई भी चीज़ वो लॉजिक के आधार पर कह रहा है तभी जाके आप मानो। मेरा कहने का उद्देश्य ये था कि हर चीज़ का एक लॉजिक है, हर चीज़ का एक लॉजिक बना हुआ है। तो लॉजिक के तहत कहने वाली चीज़ें सही होती है, लॉजिक के तहत कहने वाली चीज़ें बिल्कुल, लॉजिक के तहत जो चीज़ें नहीं कही गई वो बिल्कुल सही नहीं होती है। मैं लॉजिकल तरीके से चीज़ों को बताने का कोशिश करता हूँ, तो बिलीव करना आपके ऊपर है, करिए या ना करिए, लेकिन नहीं करने का तो कोई ऑप्शन नहीं है, क्योंकि जो आपके हाथ पर अवस्था है वही सफल व्यक्ति के हाथ पर रहेगी। तो अगर आपको मैं बोलूँगा आप सफल बनेंगे, इस पर गलत क्या है? तो इसलिए किसी भी प्रकार के बात को बात को माइंड ना करें और ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए प्रयासरत रहे, आपको कामयाबी मिलेगी अगर आपके हाथ पर अच्छी अवस्था हुई तो। तो ये बहुत सुंदर सूर्य रेखा थी। हालांकि ये बात बोलने का उद्देश्य ये था, काफ़ी चिंतित थे ये उस व्यक्ति के बात को सुन के, तो मेरा दायित्व है, मेरा फर्ज बनता है कि मैं इस बात का परिचय आपसे जरूर करूं। तो ये केवल एक पॉजिटिविटी के दम पर मैंने कह दिया कि आपकी सरकारी नौकरी होगी और ये डेफिनेट है। अब उसके बाद आगे और क्या पॉजिटिविटी है, पॉजिटिविटी में ना भाग्य रेखा कोई खराब नहीं है आपकी, बहुत शानदार भाग्य रेखा है, जिंदगी के लास्ट तक दिख रही है मुझे। और एक सरकारी क्षेत्र से धनलाभ की रेखा भी आपके हथेली पर अवस्थित है। अगर मैंने इस भाग्य रेखा को बड़ी गहराई पूर्वक देखा, ये बहुत सुंदर भाग्य रेखा, और आगे भी भाग्य रेखा के ब्रांचेस इधर गए हैं, ये भी भाग्य रेखा के ब्रांचेस है, यहाँ से भी भाग्य रेखा है जो कि अद्भुत है। ये भी आपको सरकारी क्षेत्र से धनलाभ कराती है। तीसरी पॉजिटिविटी अवस्था, कुछ प्रोग्रेस लाइन आपके हथेली पर है और जीवन रेखा बड़ी स्मूथ है, तो आने वाला समय आपका बेहतर रहेगा, इस बात का परिचय करा रहा है। मंगल रेखा बहुत शानदार अमाउंट में है, साथ ही साथ आपकी बुध रेखा भी आपके हथेली पर अवस्थित है। तो जो धन लाभ को इंडिकेट करता है, जातक पैसे कमा पाते हैं, जातक के पास धन आ पाता है, इस चीज़ का ये परिचय कराता है। तो वैसे कोई नेगेटिविटी मुझे हाथ पर जॉब प्राप्ति को लेकर तो नहीं दिख रही है। तो ये इनकी पॉजिटिविटी थी। इसके उपरांत केवल रेखाओं से सब चीज़ों को नहीं देखा जाता है, इसके उपरांत प्लैनेट्स का भी बड़ा महत्व होता है, तो हमें ग्रहों को भी जरूर देखना चाहिए, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं किसी भी व्यक्ति की ज़िंदगी पर। चंद्रमा काफ़ी बढ़िया है, दोनों मंगल बढ़िया दिख रहा है, सन मरकरी अच्छी है, बृहस्पति ठीक ठाक है, शुक्र और मंगल, मतलब मैक्सिमम प्लैनेट्स ठीक कंडीशंस में है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि कोई ग्रह खराब है या फिर ग्रहों की स्थिति अच्छी नहीं है, ग्रह ठीक ठाक कंडीशंस में है, जो आपको ज़रूर सफल ज़िंदगी पर बनाती है। और इनके कुछ खास ख्वाहिशें भी नहीं है। ये अभी एक जॉब पाना चाहते हैं, चाहे वो क्लर्क लेवल का ही क्यों ना हो, बस ये पाना चाहते हैं तो आपको मिल जाएगा। तो ये तो होगी पॉजिटिविटी। अब बात करते हैं कि गुरुजी मुझे आपने कह दिया कि आपकी जॉब हो जाएगी, मैंने मान भी लिया, लेकिन मुझे मेरी हुई क्यों नहीं है, पच्चीस वर्ष तो हो ही गया, मैं कहाँ बहुत ज़्यादा डिमांड कर रहा हूँ, मैं तो क्लर्क लेवल की ही नौकरी की मांग की बात कर रहा हूँ। तो चाहे आप दस रुपया कमाओ या दस हज़ार रुपया कमाओ या दस लाख कमाओ या दस अरब कमाओ, इसके लिए आपको मेहनत करना पड़ता है, बिना मेहनत के कुछ भी नहीं होता है। तो अगर आप मेहनत नहीं करेंगे, आपके भाग्य में वो चीज़ होगा तो थोड़ा विलंब से मिलेगा। मिलना तो है ही, क्योंकि एक समय एक समय के बाद लोगों को ये एहसास होता है कि वो क्या गलती कर रहे हैं। तो एहसास अगर सही समय पर हो जाए तो बेहतर रहेगा। और वो गलती कौन कराता है? आपकी नेगेटिविटी। तो आपको नेगेटिव चीज़ को देखना और समझना भी बहुत ज़रूरी है। हम अपनी पॉजिटिव चीज़ को देख के खुश तो हो जाते हैं, लेकिन अपने नेगेटिव चीज़ पर वर्क नहीं करते, कामयाबी विलंब से मिलने के योग बन जाते हैं। वही कामयाबी जो आपको 25 वर्ष की आयु में मिल जानी चाहिए, वो आपको 28 वर्ष में मिलेगी। जो 28 वर्ष में मिल जानी चाहिए, वो आपको 32 वर्ष में मिलेगी। तो इसलिए हमें अपने नेगेटिव चीज़ पर गौर कर लेना चाहिए और उसको ठीक करने के लिए एक अथक प्रयास कर लेना चाहिए। तो सबसे पहले गौर करना बहुत ज़रूरी है कि नेगेटिविटी क्या है हाथ पर, ये जानना तो ज़रूरी है ना सब सर्वप्रथम। तो नेगेटिविटी में क्या दिखी मुझे?
मुझे दिखी एक डिस्टर्ब शुक्र वलय, जो कि मूड स्विंग के प्रॉब्लम्स को बताती है। दूसरी चीज़ क्या दिखी मुझे, थोड़ी सी रेखाओं की अटपटी सी बनावट। ये हृदय रेखा की अटपटी सी बनावट है जो थोड़ा इमोशनल तनाव को बताता है। खैर इसका आपके जॉब से कोई विशेष संबंध नहीं है। उसके उपरांत क्या नेगेटिविटी दिखी, जुपिटर में यहाँ से दबाव होना, जो कि बेशक लाइफ में स्ट्रगल्स को बताती है। और कभी कभार कुछ केसेस में जब सूर्य रेखा एक से ज़्यादा होता है ना, तो इंसान को कंसंट्रेशन इश्यूज हो जाता है ना चाहते हुए भी। ऐसे लोग क्या होते हैं, ऐसे लोग तेज़ बहुत ज़्यादा होते हैं, किसी भी चीज़ को पढ़ने के इनके रूटीन अलग अलग होते हैं। जैसे मान लिया जाए कि एक व्यक्ति है जिसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा आ रहा है, लेकिन वो पढ़ाई के नाम पर उतना ज़्यादा बुक के पास टाइम नहीं दे रहा है। उनके पिताजी माताजी ये कंप्लेन करते हैं, गुरुजी ये पढ़ता नहीं फिर भी रिजल्ट ठीक आ जाता है। तेज़ है, दिमाग तेज़ है। तो वही जब दिमाग लोगों का तेज़ हो जाता है ना, तो एक समय के बाद पढ़ने की इच्छा कम करने लग, होने लगती है, कंसंट्रेशन इशूज़ भी होने लगते हैं। कहते हैं ना अति सभी जगह वर्जित है। तो सूर्य रेखा एक से ज़्यादा होने के बाद भी कुछ पर, कुछ परसेंट केसेस में, टेन परसेंट ट्वेल्व परसेंट केसेस में किसके वजह से अगर जुपिटर दबाव में हो जाए, सूर्य रेखा एक से ज़्यादा हो जाए, तो ये डाइवर्ट कराता है। पच्चीसवें छब्बीसवें साल के आयु तक जातक डाइवर्टेड रहते हैं, क्योंकि ये पच्चीसवें साल तक स्ट्रगल्स को बता रहा है। दो सूर्य रेखा है, ये ये लोग ऐसे नहीं होते, ये लोग एकदम गोबर होते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। ये लोग बहुत तेज़ होते हैं, इस वजह से नहीं पढ़ते, क्योंकि अगर ये गोबर भी होते फिर भी नहीं पढ़ते, अगर ये तेज़ है फिर भी नहीं पढ़ रहे हैं, क्योंकि इनका पच्चीसवें साल तक ये बृहस्पति स्ट्रगल दिखा रहा है और ये तेज़ है, ये एक पॉजिटिविटी भी है और नेगेटिविटी भी है। इसके लिए क्या करना है, हालांकि उस एज से आप निकल निकलने ही वाले हैं आप पच्चीसवें साल से, और बहुत रिसेंट आपकी नौकरी भी होने वाली है, अट्ठाईस वर्ष तक तो होने के चांसेस है। लेकिन उससे पहले एक बात का याद रखना कि कुछ प्रभाव जो होते हैं ना, जो आपके ज़िंदगी पर पड़ते हैं, वो उसके ड्यूरेशन पूरे होने के बाद भी कुछ दिन तक रहता है। तो इसीलिए आपके लिए सजेशन है कि आप आज से, इसी वक्त से पढ़ाई पर पूरा ध्यान दे दीजिए, जितना हो सके पढ़िए, अच्छे से पढ़िए और बहुत मन लगा के पढ़िए, और रोजाना सूर्य को जल दीजिए, जिससे आपका कंसंट्रेशन इश्यूज के जो योग बने हुए हैं ना, वो ख़त्म हो जाएंगे और आप ज़िंदगी पर आगे बढ़ने के लिए प्रयासरत हो जाओगे। रोजाना सूर्य को जल देने से, अपने दिमाग को एकाग्रचित करने से आपकी जो इच्छा है सफलता के एवज में, वो ज़रूर पूर्ति होगी। तो ये इनके प्रश्न थे जो कि मेजरली ही प्रश्न थे, बाकी छोटे बहुत प्रश्न थे, आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, प्रॉपर्टी को लेके जो क्वेश्चंस वगैरह हैं, उस विषय पर तो मैं विचार कर ही लूँगा, आप पूछते अथवा नहीं पूछते फिर भी उसका उत्तर तो आपको मिलना ही था। तो अभी मैं दिखाता हूँ इनके हाथ पर, तो ये जीवन रेखा से विश्लेषण करूंगा। यहाँ से दबाव में ये सब लाइंस थोड़े स्ट्रगल धोखे को इंडिकेट करता है। ज़्यादा कंसंट्रेट नहीं कर पाते, ज़्यादा इतना मन नहीं लगा पाते जिसमें इनको तरक्की मिल जाए। सीधी सी एक बात समझिए आप, तो आपको मन लगाना पड़ेगा, ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए।
बचपन से कुछ प्रोग्रेस लाइन थी, ज़िंदगी ठीक ठाक बीती है। आप इंडिपेंडेंट महज तेरह चौदह वर्ष की आयु में हो जाते हैं, मतलब चीज़ों को समझने लगते हैं। एक तरक्की का योग तो थे महज इक्कीस वर्ष की आयु में, ट्वेंटी वन ईयर्स में कोई तरक्की का योग बड़े हुए थे कंप्लीटली। उसके बाद जीवन रेखा ठीक थी, हल्की एक विपरीत परिस्थिति के योग ट्वेंटी फोर में थे, फिर जीवन रेखा ठीक है। एक तरक्की ट्वेंटी सिक्स ईयर के आसपास है, फिर यहाँ पर से एक तरक्की ट्वेंटी सेवन में है, ट्वेंटी एट में एक तरक्की है, लेकिन वहीं पर देखो एक राहु रेखा भी है। तो राहु रेखा तो ताकतवर है, लेकिन प्रोग्रेस लाइन का भी जो स्टार्टिंग पॉइंट है यहीं से हुआ है। इसका मतलब है कि ये आपको तकलीफ देगा, लेकिन सडनली तकलीफ देगा और सडनली तरक्की भी दे देगा। जैसे आपने सुना होगा कि आपने अपने एक लाख रुपए गंवा दिए, आपने अपने एक लाख रुपए गंवा दिए, लेकिन पता चला आपको एक महीने के अंदर दो लाख मिल गया, दोगुना तरक्की हो गया। एक लाख गंवाया, दो लाख कमाया, मतलब आपको एक नुकसान होगा आपके तीसवें साल के आसपास, उनतीस तीसवें के आसपास, लेकिन सडनली फिर उस नुकसान का डबल आपको मिल भी जाएगा, जिससे आपको एहसास नहीं होगा कि आपको नुकसान हुआ है। तो इसके बाद जीवन रेखा बहुत ही अच्छी एक दिक्कत, ये एक दिक्कत है छत्तीस छत्तीस वर्ष की आयु में, अड़तीस में तरक्की, चालीस में तरक्की, चालीस के बाद भी जीवन रेखा बहुत शानदार है और कंप्लीटली ये पैंसठ वर्ष तक तो है। अब इसके बाद ये जीवन रेखा का कार्य कर लेगी, इसको लेकर ज़्यादा डरने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि पैंसठ वर्ष की बात है। मंगल रेखा भी हथेली पर है, तो ये कहीं ना कहीं आयु को लेकर विशेष डरा तो नहीं रही है। आयु को लेकर विशेष दिक्कतों का सामना तो मेरे समझ से तो नहीं करना चाहिए। और अभी पच्चीस वर्ष की तो आपकी आयु, अब कहाँ पैंसठ कहाँ पच्चीस, बहुत बहुत लंबा समय है। इसलिए इस बात को लेकर दिमाग पर मत रखना आप। बाद बाकी ये जीवन रेखा इनकी बढ़िया है, जीवन रेखा पर कोई दिक्कत है नहीं। और जो कंसंट्रेशन इश्यूज के आपके ज़िंदगी पर योग चल रहे हैं, इसके लिए जो भी बेहतर उपाय है, जो भी बेहतर उपाय मैं बता सकता हूं जिससे आपको बहुत फ़ायदा हो, नौकरी आपकी जल्दी हो जाए। हालांकि अट्ठाईसवें वर्ष की आयु तक तो मोटा मोटी तौर पर होने के चांसेस ज़रूर हैं। जो भी सटीक उपाय है, जो भी उपाय करने से आपको बेहतर रिलीफ होगा, वो मैं आपको जरूर दे दूंगा। तो ये इनके पॉजिटिव, नेगेटिव और इनके महत्वपूर्ण प्रश्न प्रश्न के उत्तर मैंने किया। अभी इनके एक और प्रश्न थे अधिकारी, तो देखो अभी जैसा स्थिति मुझे दिख रहा है, अधिकारी तो नहीं, पहले तो आपका क्लर्क ही होगा, फिर ही जाके आप कुछ आगे प्रोग्रेस करोगे, अधिकारी वगैरह बन पाओगे। अभी इनके तरीका हम जरा अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखें, सीखें, समझें। ये स्क्वायरस पाम है और देखा जाए तो गद्देदार है, ये गद्देदार हथेली है, राज्यों कारक हथेली है, कंफर्टेबल हथेली है, कंफर्टेबल लाइफ रहती है, लाइफ में किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। और गुलाबी हथेली अच्छे परिवार से होते हैं, कंफर्ट रहता है, ज़िंदगी पर सुख सुविधा रहेगा। और रही बात दोनों मंगल आपकी अच्छी, तो प्रशासन में जाने की बड़ी इच्छा, अच्छी इच्छा और आपकी तमन्ना थी, तो ये प्रशासनिक विभाग से धन लाभ को तो बता ही देता है। गुलाबी हथेली है भी धन को अट्रैक्ट करती है, पैसे के मूल रूप से दिक्कत नहीं होती, जब भी धन की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से जिंदगी पर धन जरूर आ जाते हैं।
एक ज़बरदस्त थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति, दो लाइन है लाइफ में जो भी रहता अपने दम पर है और इच्छा शक्ति बढ़िया है तो फिर ज़िंदगी पर कुछ करने की बड़ी अच्छी तमन्ना है। डिजायर्स के बड़े अच्छे योग व्यक्ति महत्वाकांक्षी, सम्मान की रक्षा कर पाएंगे, ज़बरदस्त थंब है। अच्छे पद पर आप आसीन रह सकते हैं, नेतृत्व कर सकते हैं, एक संस्थान का नेतृत्व आप कर सकते हैं, कंपनी का मालिक बन के बैठ सकते हैं और बढ़िया थंब है तो फिर दिक्कत क्या है। स्ट्रांग व्यक्तित्व का परिचय कराता है, एक शानदार व्यक्तित्व का परिचय कराता है, तो बेहतरीन थंब। आगे अगर मैं देखूं तो यहाँ पर से समझदारी के लोग भी ठीक है, फिंगर के बीच में गैप है, थोड़े खर्चे खर्चीले प्रवृत्ति के होते हैं, लेकिन दिल बड़ा अच्छा है आपका, एकदम पानी की तरह साफ, किसी के प्रति कोई गलत भावना नहीं, हमेशा लोगों के विषय में अच्छा सोचते हैं, हमेशा अच्छा सोचते रहेंगे। ये छोटी बड़ी इंसान काफ़ी मेहनती है और ये तो आपकी हिम्मत को बता रही है, ये मेहनत को बता रही है। सैटर्न फिंगर लंबा है तो मेहनती है, धार्मिक आस्था भी है। बुध फिंगर थोड़ा छोटा है। अट्ठाईसवें साल तक निर्णय लेने में थोड़ी परेशानी, निर्णय को सोच समझ के लेने की आवश्यकता है। यूं ही जल्दीबाजी में, हड़बड़ाहट में, पैनिकनेस में किसी भी प्रकार का डिसीजन ना ले लें, यह आपके लिए गलत साबित हो सकता है। आगे फिंगर देखा जाए तो लंबे खड़े, अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छी समझदारी का परिचय तो करा ही रही है। जातक बहुत समझदार मानसिकता के, बहुत ही अच्छी क्रिएटिविटी है, जिंदगी पर आगे बढ़ने के लिए हमेशा प्रयासरत रहते हैं और आगे बढ़ते भी है, तो बढ़िया बढ़िया फिंगर है। आगे अगर मैं देख रहा हूँ तो यहाँ से एक धोखे के योग थे, बाकी ये दबाव थोड़े स्ट्रगल्स को बताता है। वैसे परोपकारी नेचर दूसरे के लिए करना चाहते हैं। एक समय के बाद की बृहस्पति काफ़ी अच्छी थी, अट्ठाईसवें साल के बाद जुपिटर अच्छा तो ज़िंदगी पर धन लाभ को तो बताता ही बताता है, इसे बिल्कुल डाउट नहीं है। और आने वाले ज़िंदगी में एक सम्मान को भी बताता है और वैवाहिक जीवन के बाद अच्छी सुखमय ज़िंदगी को भी इंडिकेट करता है, तो इसमें भी किसी प्रकार का संदेह नहीं है। जुपिटर में किसी प्रकार का डाउट नहीं, जुपिटर आपका बहुत बढ़िया है, ज़बरदस्त है। एक समय के बाद माइंड रेखा अच्छी है, दिमाग के तेज व्यक्ति है आप। कुछ त्रिभुज है जो नेगेटिविटी को दूर कर रही है, दो ब्रांचेस के साथ है, दिमाग तो तेजी से कार्य करेगा ही करेगा। हृदय रेखा इनकी ठीक है, बहुत गड़बड़ भी नहीं है, थोड़ा सा ये डिस्ट्रैक्शंस ये भी रेखा इंडिकेट करती है, डिस्ट्रैक्ट फील करते हैं। छब्बीस सत्ताईस साल तक तो डिस्ट्रैक्शंस के योग जरूर हैं, ये थोड़ा डिस्ट्रैक्टिव रेखाएं होती भी है, तो इसके लिए जो भी रेमेडी है मैं बता दूंगा। बाकी ये कुछ ट्रायंगल्स और नेगेटिविटी को दूर करे, बैलेंस ठीक है। अट्ठाईस तीस के बाद अब अच्छा फील करने वाले हैं। इरिटेशन से जल्दी हो जाता है तो उसके योग भी आपके हाथ पर है। और ये एक हॉरिजॉन्टल लाइन हो गई ना, बड़ी डार्क हॉरिजॉन्टल हो गई। और अगर हृदय रेखा की बनावट को मैं देख रहा हूँ तो छब्बीसवें साल की आयु तक, ट्वेंटी सिक्स ईयर की एज तक ये आपको तकलीफ दे सकती है, डिस्ट्रैक्ट कर सकती है, कामयाबी में अवरोध बन सकती है, कामयाबी में रुकावट बन सकता है। उसके बाद तो वैसे कोई प्रॉब्लम्स के योग नहीं थे तो उसको लेकर ज़्यादा डरना नहीं है। माइंड रेखा अच्छी, ओवर कॉन्फिडेंस में कोई भी निर्णय मत लेना, ये आपके लिए तकलीफ देह होगा। बाकी माइंड रेखा में कोई समस्याएं नहीं है। यहां से दबाव है तो व्यक्ति मेहनती है। स्ट्रांग भाग्य रेखा जिंदगी के लास्ट तक सरकारी क्षेत्र से धन लाभ, तो डिस्टर्ब शुक्र थे, मूड स्विंग के प्रॉब्लम्स को इंडिकेट कर रहा है। बाकी आगे की भी भाग्य रेखा अच्छी है, कुछ घर से दूर की उन्नति के भी योग है।
लाइन ऑफ एजुकेशन बहुत बढ़िया, इंसान बहुत समझदार प्रवृत्ति के होते हैं, बेसिक नॉलेज बड़ा अच्छा होता है, सामाजिक ज्ञान बहुत ज़बरदस्त होता है। ये कुछ लाइन्स आपके हथेली पर अवस्थित है। सूर्य रेखा बड़ी अच्छी है, एक नौकरी प्राप्ति का योग को तो ये बता ही रही है, सरकारी क्षेत्र से धन लाभ को तो दिखा ही रही है। कुछ एक स्क्वायर जैसी आकृति बन जरूर रही है। अड़तीस वर्ष के बाद प्रॉपर्टी के सुख के लाइन्स भी आपके हथेली पर है, जो आपका प्रश्न था। तो अड़तीसवें साल के आयु के बाद प्रॉपर्टी वगैरह जरूर बनाओगे आप। सनमर के अच्छे बुद्धि व्यक्ति से कार्य करते हैं, स्ट्रांग लाइन्स है, इंसान बहुत तेज होते हैं। हालांकि प्रॉपर्टी पहले भी बन सकता है, चूंकि दोनों मंगल आपका बढ़िया है, तो प्रॉपर्टी को लेकर वैसे कोई प्रॉब्लम्स नहीं है, लेकिन अड़तीसवें साल के बाद कुछ एक से ज़्यादा प्रॉपर्टी बनने के योग है। वैसे मंगल बहुत बेहतर कंडीशन में है, तो ये आपके आने वाले समय में धन लाभ को इंडिकेट कर रहा है। प्रशासन या फिर सैन्य विभाग में तरक्की को बता रहा है। आप पुलिस में जाना चाहते हैं, सैनिक बनना चाहते हैं, तो वो आप बेशक बन सकते हैं। मंगल आपका बहुत प्रबल है, आयु दीर्घायु लॉजिकल व्यक्ति है आप। चंद्रमा आपका बढ़िया है, पैसे के फ्लो बढ़ी रहेगी, घर से दूर की उन्नति के योग को ये बता रहा है। इस अवस्था में घर से दूर की उन्नति होती है, इस बात का ये परिचय जरूर करा रहा है। बाकी आगे मैं देखूँ तो भाग्य रेखा शुरुआती दौर से ही अच्छी है, लेकिन ये थोड़ी मोटी है। बीसवें साल के बाद ज़्यादा बढ़िया है। ये बुद्ध रेखा है जो कि बहुत विजिबल नहीं है, लेकिन आगे ये बन रही है। अगर ये बनती है तो बढ़िया money triangle बनाएगी। छत्तीस के बाद भी भाग्य रेखा अच्छी, कुछ प्रॉपर्टी का योग है। ये भी एक बुद्ध रेखा है जो कि बहुत विजिबल नहीं है, ये तो माइंड रेखा के ब्रांच है। ये चंद्रमा पर गई है तो लोगों से जुड़े हुए कार्य में सफलता, कुछ दो मुखी जीवन रेखा का कार्य कर रही है तो पैंसठ वर्ष के बाद कुछ विशेषतम यात्राओं को बता रही है। ये आगे चल गई, यही आपकी जीवन रेखा बन जाएगी। जीवन रेखा अच्छी है, मंगल रेखा ठीक है, तो आयु को मैं अच्छा ही मानूंगा। लग्जरी के मध्यम स्तरीय सुख के लाइन, थोड़ा स्ट्रेस रहता है जिंदगी पर प्रारंभिक समय में। बाकी मनी मैनेजमेंट प्रबल है, जिंदगी पर पैसा आता ही है। मंगल बढ़िया है, थोड़े टेंशन के लेने के योग है, तो ज़्यादा टेंशन मत लिया करो। ट्रायंगल से तो महज छत्तीस वर्ष के आयु के बाद प्रॉपर्टी बनने के योग है। मंगल और शुक्र बढ़िया है तो जिंदगी बड़ी मज़ेदार रहती है। लाइफ में विशेष समस्या नहीं, शादी के बाद विशेषतम भाग्योदय, शादी थोड़ा लेट दिख रहा है तीसवें साल की आयु तक। तो ये था इनका तरीका पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मेरे साथ का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।